स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के इस चैनल में, और आज हम अपनी बेसिक की एक और क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। पिछली जो सात क्लासेस, आई थिंक सात या छह क्लासेस हो चुकी हैं बेसिक्स की, या उससे भी ज़्यादा हो चुकी हैं, मुझे तो याद भी नहीं है। ये बेसिक की जो क्लास है वो Gerund, Present Participle इसके बारे में होने वाली है। अब ये मैं क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि अब वो वक्त आ गया है, ऐसा समझो कि हम पिछली अपनी वीडियो में करा था, हमने प्रोनाउन किया था, प्रोनाउन में हम डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कर रहे थे। तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में एक वर्ड आया था पॉल्यूटेड, एक और वर्ड आया था इंटरेस्टिंग। तो ये वर्ड जो मैंने पढ़ा नहीं रखे कि इनको क्या कहते हैं, इनका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं, तो ये सीखने के लिए आपको बेसिक की और समझ होनी चाहिए। तो अब जब मुझे लगा कि अब और जरूरत आ पड़ी तो लगता है, मुझे लगा कि अब और सिखाया जाए, यहाँ पे जरूरत आ रही है, आगे जो सेंटेंस जो है वो और बढ़िया होने वाले हैं, तो यहाँ पर इन चीजों का जानना बहुत जरूरी है। तो आज आपके सामने बेसिक का Gerund और Present Participle की फर्स्ट वीडियो मैं यहाँ पर लेके आ रहा हूँ। अगर देखो आपने पिछली वाली वीडियोस नहीं देखी तो वो जरूर देखो यार जाके, क्योंकि उसके अंदर मैंने प्रोनाउन को स्टार्ट करवा रखा है। छह टाइप के प्रोनाउन मैं करवा चुका हूं। जब ये बेसिक खत्म हो जाएगा, ये Gerund का, Present Participle का, पास्ट Participle और इन्फिनिटी, ये सब कर लेंगे, इनके बारे में प्रैक्टिस कर लेंगे, तो फिर से प्रोनाउन को स्टार्ट कर दूंगा, रिलेटिव प्रोनाउन करवाऊंगा फिर इसके बाद। तो ये जो चीजें ऐसे मत समझना कि, कि सर क्या आपने प्रोनाउन पढ़ाना छोड़ दिया क्या? मैं नहीं, प्रोनाउन पढ़ाना मैंने नहीं छोड़ा है। अब प्रोनाउन को आगे समझने के लिए कुछ बेसिक की जरूरत है, इसलिए बेसिक यहां पर फिर से आ गया है। क्लियर हुआ? अब प्रोनाउन को करेंगे जब ये बेसिक खत्म हो जाएगा। और आज की इस बेसिक क्लास में हम करने वाले हैं Gerund और Present Participle. हवा बना दिया जाता है बच्चों के अंदर कि Gerund बहुत ज्यादा मुश्किल है, Present Participle बहुत ज्यादा मुश्किल है, ये सब चीजें समझ में नहीं आती हैं। जब बच्चों को पढ़ाता हूं तो बच्चे कहते हैं सर ये क्या है, समझ में नहीं आ रहा, हमें तो ऐसे बताया गया। बट एट द एंड जब मैं उनको कहता हूं कि भैया एक बार तुम बैठो बार कोर्स में, और जब ये खत्म हो जाए Present Participle और Gerund, तब मुझे बताना कि कितना समझ में आया कितना नहीं आया। और यकीन मानो वो बच्चा एक सेंटेंस के अंदर मैं उसको Present Participle और Gerund लिख के देता हूं या पास्ट Participle लिख के देता हूं या इन्फिनिटी लिख के देता हूं, तो वो पहचान रहा होता है कि इसके अंदर कौन सा क्या काम कर रहा है, उसको Gerund कहेंगे, उसको Present Participle बोलेंगे। तो ये सब चीजें मैं स्टार्टिंग में इसलिए बता रहा हूं कि एक बार तसल्ली रखो, चीजें आपको शायद थोड़ी बहुत डरावनी लगे, यहाँ पर ये Gerund नाम सुनकर डरावनापन लग सकता है कि सर ये क्या है, हमने तो नाम नहीं सुना, या फिर नाम सुन रखा है सर हमें ये आती नहीं है, बड़ी मुश्किल चीज होती है। तो ट्रस्ट करिए, एक बार यकीन करो, और ये जो वीडियो खत्म हुई ना तब बात करना कि आपको कितना समझ में आया कितना नहीं आया। और जब ये बेसिक का खत्म हो जाए तब यकीन मानो आप एक सेंटेंस के अंदर आप आसानी से पता लगा रहे होगे कि वहां पे Gerund क्या है, Present Participle क्या है, कैसे उसको पहचानेंगे, कैसे उसको ठीक करेंगे। ठीक करने वाली बात तो खैर मैं अभी नहीं करूंगा क्योंकि उसको बाद में डिस्कस करेंगे। मेरा काम यहाँ पर बेसिक में है, बेसिक को समझा कर कि Gerund आपको समझ में आ जाए, Present Participle आपको समझ में आ जाए, सेंटेंस में आप पहचान पाए, तो ये काम मेरा पहले पहली मेरे प्रायोरिटी रहेगी।
ओके, बातें नहीं करते हैं, काफी लंबी बातें हो गई हैं, तो स्टार्ट करते हैं अपना। यहां पर मैंने आप लोगों के सामने एक चीज लिखी हुई है, आप इसको आसानी से पढ़ पाएंगे। वर्ब, वी का मतलब यहाँ पर वर्ब है, बी का मतलब यहाँ पे बेस है, आईएनजी। तो इसको जैसे ज्यादातर कुछ कह देते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी, कुछ वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी कह देते हैं, कुछ और इसको वर्ब की फोर्थ फॉर्म कह देते हैं। मैं एक बार आपके सामने यहाँ पर वर्ब की फॉर्म लिख देता हूं, V one, V two, V three, V four, V five. पढ़ने वाले इसको पांच पढ़ते हैं, पढ़ाने वाले इसको इसको तीन भी पढ़ा देते हैं। मैं दरअसल तीन ही पढ़ाता हूं, ठीक है। वर्ब आ गई गो, वेंट, गोन, गोइंग और गोज होता है। ये मैं डिस्कस कर चुका हूं अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर, मैं डिस्कस कर चुका हूं। शायद मैंने इसकी फर्स्ट वीडियो के अंदर जब मैंने ग्रामर पढ़ाना ही स्टार्ट किया था तो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो के अंदर ये चीजें डिस्कस की थी कि ये वर्ब की फॉर्म क्या होती हैं, इनको किस नाम से पुकारा जाता है और हम ये क्या करने वाले हैं। ये मैं फर्स्ट वीडियो के अंदर भी आप लोगों को करवा चुका हूं। फिर भी आपकी रिवीजन हो जाएगी, जो दोबारा से देख रहे हैं और जी पहली बार देख रहे हैं उनको चीजें समझ में आ जाएंगी। फिर भी कहूंगा कि आप जाकर वीडियोस देखिए, बहुत बढ़िया से अच्छे से एक एक करके मैंने आप लोगों को चीजें समझाई हैं। एक सेंटेंस को एक तरीके का ब्रेक किया है मैंने यहाँ पे, ताकि बच्चे को चीजें समझ में आए। और आज भी इस वीडियो को मतलब या कहें इस कॉन्सेप्ट को इतना बढ़िया से करने वाले हैं ताकि आपके मन में कहीं पर भी एक परसेंट भी डाउट ना रहे। कोशिश मेरी यही रहेगी। खैर, पांच फॉर्म होती हैं, हमने देखा हुआ है। ये देखिए, ये हमने हमारे इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग पांच वर्ब्स बना रखी हैं। अगर आप जाकर देखें, आ, कोई बढ़िया डिक्शनरी आप डाउनलोड करें, कैम्ब्रिज की या फिर लॉन्गमैन की या फिर ऑक्सफोर्ड की, जो भी ये बढ़िया डिक्शनरी आप डाउनलोड करें तो वहां पर आप देखेंगे ना तो इनके नाम ये नहीं है V one, V two, V three, V four, V five, ऐसा नहीं है। वहां पर इनके नाम अलग दिए गए हैं। अलग इन द सेंस क्या है, वी वन को बोला जाता है प्रेजेंट, वी टू को बोला जाता है पास्ट, वी थ्री को बोला जाता है पास्ट पार्टिसिपल और वी फोर को बोला जाता है प्रेजेंट पार्टिसिपल और वी फाइव, भैया ये वी फाइव जो है वो यहीं पर इंक्लूड हो जाती है, इसको भी प्रेजेंट ही तो बोला जाता है क्योंकि ये सिंगुलर के साथ आती है। ये सारा कॉन्सेप्ट मैंने करवाया हुआ है। तो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी को ग्रामेरियन क्या कहते हैं, ग्रामेरियन कहते हैं Present Participle. अभी डरना नहीं है, आप सोचो कि सर ये क्या हो रहा है, अभी समझो जरा। नाम है इसका Present Participle. जैसे कोई we four बोल देता है, मैंने वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी बोल दी, आप शायद इसको वी वन प्लस में आईएनजी बोल सकते हो। एक और नाम है Present Participle, बस नाम है, क्लियर। अब ये जो वर्ब की बेस फॉर्म, हम बोलेंगे इसको वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी। देखो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम करता है, तीन काम, जैसे एक तो वर्ब बनना, एक एडजेक्टिव बनना और एक नाउन बनना।
तीन काम करता है वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, वर्ब, एडजेक्टिव और नाउन। आज तक हमने या फिर कहूं मैंने आप लोगों को ये वर्ब वाला सेक्शन ही पढ़ाया है, ना मैंने ये एडजेक्टिव वाला पढ़ाया है, ना ये नाउन वाला पढ़ाया। आज हम इसको करने वाले हैं अच्छे से। वर्ब कैसे कहेंगे, जरा एक बार मैं सब चीजों को रफ कर रहा हूं ताकि आप लोगों को समझा पाऊं मैं। देखो अभी प्रैक्टिस भी करेंगे, बट उस प्रैक्टिस पे जाने से पहले थोड़ा बेस तैयार कर लेते हैं। वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी को वर्ब कब कहेंगे? वर्ब तब कहेंगे जब इससे पहले, इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब आ रही हो। हेल्पिंग वर्ब कैसे सर? अब जरा देखो, मैं यहां एक सेंटेंस लिखता हूं। मैंने एक सेंटेंस लिखा, Ram playing cricket. Ram cricket खेल रहा है या खेल रहा था या खेल रहा होगा, ये वाली बात अब बाद में अभी करने वाले हैं। तो यहां पर प्लेइंग तो होगी मेन वर्ब, राम सब्जेक्ट हो गया, playing word cricket, cricket object हो गया। अब मैं आपसे इस सेंटेंस के बारे में ये पूछूं कि इसका टेंस कौन सा है, ये कौन से काल में लिखा गया है, मतलब कौन सा समय बता रहा है, तो क्या आप बता पाएंगे कि इसका टेंस कौन सा है? दरअसल बात यह है कि हमारे पास टेंस कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के होते हैं। प्रेजेंट, पहला हो गया प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। अब प्रेजेंट के अंदर भी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आती है, पास्ट के अंदर भी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आती है, और सेम फ्यूचर के अंदर भी बेस की वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आती है। अब आप कैसे पता करेंगे ये जो क्रिक-, ये राम प्लेइंग क्रिकेट, इसका टेंस कौन सा है? इसको आप पता करेंगे इनसे पहले आने वाली हेल्पिंग वर्ब से। प्रेजेंट में लगी होती है इज, एम, आर, तो इससे पता चल जाता है ये हेल्पिंग वर्ब, तभी तो इनका हेल्पिंग वर्ब बोला जाता है, हेल्प कर देती हैं यहाँ के कि भाई कौन सा टेंस की बात हो रही है यहाँ पे। अगर इनसे पहले वॉज वर लिखा होता है तो ये बता देते हैं कि पास्ट की बात हो रही है। अगर इससे पहले विल या शैल बी लिखा होता है, शैल बी या विल बी, ध्यान रखना मैंने ये शैल और विल को एक ही साथ लिखा है और इसके साथ प्लस लगा के बी लिखा है, यानी विल बी और शैल बी प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आए, तो समझ जाना ये फ्यूचर की बात हो रही है। इस चीज से समझे क्या, इस चीज से ये समझे अगर ये वर्ब होगी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब जरूर आएगी। सर मुझे कैसे पता चलेगा कि आएगी कि नहीं आएगी? अभी तीन आपने दो चीजें और लिख दी हैं, एडजेक्टिव या नाउन, ये चीज भी तो बन सकती है। मैं कहा रहा हूं उस चीज के ऊपर अभी उसको भी हम क्लियर करने वाले हैं। तो वर्ब की एक बार पहचान समझ लो कि वर्ब बनेगी तो उससे पहले हेल्पिंग वर्ब तो आएगी आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि तीनों टेंस सेंटेंस वो टेंस के अंदर वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी सेम चलती है, इसलिए हमें टेंस की पहचान करनी होती है तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब लगानी जरूरी होती है। क्लियर? अब मैं इसको एक बार रफ कर देता हूं, सबको रफ कर रहा हूं। अब वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, अभी प्रैक्टिस पे जाने से पहले थोड़ा सा बेस अच्छे से क्लियर कर लेते हैं अपना। वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी जो मैंने यहाँ पर लिखा है, ये तीन काम करती है। वर्ब के बारे में हमने थोड़ा बहुत जान लिया। एक एडजेक्टिव बनती है। अब जब ये एडजेक्टिव बनती है तो आपको पता है ये काम क्या करता है एडजेक्टिव का? एडजेक्टिव का काम होता है नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई कर देना। क्वालिफाई इन द सेंस क्या होता है कि उसके बारे में बता देना, जस्ट सिंपल कि कोई नाउन उसके बारे में बता दिया, कोई वर्ड अगर बता रहा है उसे एडजेक्टिव बोल देंगे। सेम अगर ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी जो नाउन बनेगी तो ये काम क्या करेगी भैया? काम क्या करता है नाउन? नाउन सब्जेक्ट बनता है, ऑब्जेक्ट बनता है, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनता है, यही काम तो करेगा वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी। क्लियर? अब जब वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी नाउन बनता है तो इसके हाईफाई एक और नाम है, उस हाईफाई नाम को हम बोलते हैं Gerund. क्लियर? और जब की जब वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी एडजेक्टिव का काम करता है तो इसके हाईफाई नाम को हम बोल देते हैं प्रेजेंट, Present Participle. अब सर अभी आपने थोड़ी देर पहले तो Present Participle, अरे क्या है Present Participle इस वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी को कहा था। हाँ बेशक कहा था, यही है। दरअसल वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी ही Present Participle है। अब मैं कर क्या रहा हूं कि मैंने नाउन को तो नाम हो गया Gerund, इस एडजेक्टिव को एक अलग सा नाम दे रहा हूं Present Participle. एक्चुअल में Present Participle ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी यही है। क्लियर हुआ? अब आप कहीं ऐसा समझो कि जो वर्ड क्वालिफाई कर रहा हो किसी नाउन को उसी को Present Participle बोलेंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। Present Participle एक्चुअल में वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी का ही नाम है। बस मैंने डिफरेंशिएट करने के लिए कि नाउन को Gerund कह दिया, एडजेक्टिव को Present Participle, जस्ट डिफरेंशिएट करने के लिए इसका नाम Present Participle रख दिया है मैंने। ग्रामेरियन ये कहते हैं, ग्रामेरियन तो इस वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी को Present Participle बोल देते हैं, ठीक है, Present Participle बोल दिया। और वही Present Participle ये कह देते हैं कि ये Present Participle तीन काम कर देते हैं कि एक बार वर्ब बन जाते हैं, एक बार एडजेक्टिव बन जाते हैं, एक बार नाउन बन जाते हैं, ये तीनों काम कर सकते हैं। मैं ये कह रहा हूं कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीनों तो काम कर रही है और इस एडजेक्टिव को बस Present Participle नाम पकड़ा रहा हूं मैं, और कोई फर्क नहीं है। अब ये मत बोल देना कि कोई वर्ड अगर किसी नाउन को क्वालिफाई कर रहा है तो वो Present Participle है, नहीं कर रहा है तो वो Present Participle नहीं है। वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी अगर किसी नाउन को क्वालिफाई करे तभी उसको Present Participle बोलना है, ऐसा नहीं है भैया, समझ रहे हो। यहां पर बस एक मैंने नाम बता दिया है ताकि आप थोड़ा सा डिफरेंशिएट कर पाओ इस चीज के बीच में कि नाउन बने तो उसको Gerund बोल देना, एडजेक्टिव बने तो उसको Present Participle बोल देना, वर्ब बने तो उसको वर्ब ही बोलेंगे हम। क्लियर? ओके, इतनी चीजें क्लियर आई। अब थोड़ा प्रैक्टिस की तरफ चलते हैं। देखो कमेंट करके बताना कि इतना समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कि मैं बोले ही जा रहा हूँ यहाँ पे। अब सामने होते तो सामने शक्ल देख के बता दिया होता कि हाँ भैया इसको समझ आया, इसको समझ नहीं आया, जैसे क्लासरूम में होता है। ओके, अब यहाँ पर मैंने आप लोगों के सामने कुछ सेंटेंसेस रखे हैं।
फर्स्ट आपने ये चीज करनी है, मतलब आपने कोशिश पहले करनी है कि वीडियो पॉज करिए और ये जितने भी सेंटेंस लिखे हुए हैं, पांच ही सेंटेंस लिखे हुए हैं, कि इन पांचों को आप ब्रेक करिए और एक बार डिफरेंशिएट करने की कोशिश करिए कि कहां पर ये वर्ब बन रहा है, कहां पर ये नाउन बन रहा है, कहां पर ये Present Participle बन रहा है वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी। जब आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे खुद अपने आप से तो आपकी क्लियरिटी मतलब बहुत अच्छे से हो जाएगी कि बेशक आप लोगों से नहीं हो पाएंगे, जब नहीं होंगे तो डाउट क्रिएट होंगे, और जब आप ये वीडियो दोबारा पॉज करके मतलब दोबारा से इसे प्ले करेंगे तो वो डाउट ना बड़े अच्छे से क्लियर हो जाते हैं। जब तक आप अपना खुद एक बार मेहनत नहीं करते ना कि आप अटके कहाँ हो, तब तक आपको पता नहीं चलता कि यार इस चीज को समझा कैसे जाए। क्लियर हुआ? मेरी बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, अब मेरे को लग रहा है कि समझ में आ रही है। तो एक बार वीडियो पॉज करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने वीडियो पॉज की होगी और इसको एटलीस्ट फर्स्ट ट्राई आपने किया होगा। देखो मैंने तो कर ही देना है। जैसे मैंने बोला वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, अगर उसे पहले वह हेल्पिंग वर्ब आए तो वो वर्ब हो जाएगी, वर्ब रही। अगर उसे हेल्पिंग वर्ब ना आए तो वो नाउन या Gerund बनेगी। यहाँ पर ये नहीं है, यहाँ पर ये वर्ब नहीं है, यहाँ पर ये वर्ब नहीं है, यहाँ पर ये वर्ब नहीं है। लेकिन हम ना बड़े अच्छे से करने हैं, एकदम बढ़िया डिटेल से करने वाले हैं। ओके, मैं यहां लिख रहा हूं वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, तीन काम करती है, नाउन, एडजेक्टिव और वर्ब। एक एक करके डिस्कस करेंगे इसको। अगर पहले सेंटेंस की बात करें, Rahul is watching a movie, इस सेंटेंस को मुझे लगता है कि हर बच्चे ने अच्छे से कर लिया होगा कि वॉचिंग तो है सर मेन वर्ब, इज है हेल्पिंग वर्ब, और राहुल है इस वॉचिंग को करने वाला सब्जेक्ट, और वॉचिंग what movie, movie बनेगा ऑब्जेक्ट, और ए आर्टिकल है। क्लियर? अब ये तो हर एक ने कर लिया होगा, इसको वर्ब बना भी दिया होगा। अब कईयों के दिमाग में एक सवाल उठता है कि सर आपने नाउन और एडजेक्टिव पढ़ाया है, बताया है कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी नाउन भी बन सकता है और एडजेक्टिव बन सकता है, तो हम इसको वर्ब क्यों बना रहे हैं, हम इसको एडजेक्टिव क्यों नहीं बना सकते? भाई डाउट तो बहुत सही है, ये उसी के दिमाग में आएगा जिसने कोशिश की होगी करने की। ऑब्वियसली वो यही सोचेगा ना कि इसको आपने वर्ब क्यों बनाया, अगर इसको एडजेक्टिव बनाते हैं तो दिक्कत क्या आती है। बहुत सही, मैं इसी को करने वाला हूं। अगर हमने इसको एडजेक्टिव बनाया, मैं यहां लिख रहा हूं Rahul is watching a movie, मैंने यहां लिखा। अब हमने वर्ब तो बना लिया, वर्ब वाला ही बनेगा। एडजेक्टिव बना के देखते हैं एडजेक्टिव बनने से इसकी दिक्कत क्या आती है। अगर आपने इसको एडजेक्टिव बनाया, अगर आपने इसको एडजेक्टिव बनाया, अरे क्या है, क्लियर, तो ये इज चल क्यों नहीं रहा, इज, इज क्या बनेगा? इज बनेगा मेन वर्ब। बी की फॉर्म है, आपको पता होगा कि बी की फॉर्म, बी की फॉर्म भाई मेन वर्ब भी बन सकती है और हेल्पिंग वर्ब भी बन सकती है, दोनों काम कर सकती है ये। और जब ये मेन वर्ब बनती है तो इसके बाद क्या आते हैं? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक बात और इसमें कोई एक्शन नहीं होता। तो यहां पर जरा देखो, ये बी की फॉर्म, ये बी की फॉर्म जो है वो मेन वर्ब बनी, तो यहाँ पर ये वॉचिंग एडजेक्टिव बनाने की, मैं सबसे पहले एडजेक्टिव बना रहा हूँ, एडजेक्टिव बनाने की हमने बनाया इसको, क्लियर। अब यहाँ पर राहुल, राहुल क्या बनेगा? अरे यार यहाँ पर कैसे पहुंच गया, एक मिनट, इसको ना कभी कभी दौरे पड़ रहे होते हैं। ये राहुल, राहुल क्या बनेगा? राहुल बनेगा सब्जेक्ट। एक मिनट इसको सही करते हैं निकाल कर। हम्म, ये बीच में ना शैतानियां करने लग जाते हैं, अब चल ही नहीं रहा। अरे क्या हो रहा है, चल गया चल गया चल गया। एक मिनट इसको सारे को रफ करना पड़ेगा यहाँ पर। हम्म, ओके, होती हैं होती हैं टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। अरे यार चल जाओ यार, अब तो ये सब्जेक्ट हो गया, राहुल हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट। अब इसको जब मैंने एडजेक्टिव बनाया तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बात बोली, लिखा हुआ है नहीं मैंने, हाँ लिखी हुई बात कि एडजेक्टिव जब भी वर्ब की, मतलब जो भी एडजेक्टिव होता है उसका काम क्या होता है, एक नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करना, चाहे वो वर्ब की बेस फॉर्म से बने या फिर वर्ब की बेस फॉर्म से ना भी बने, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी से बने या फिर वर्ब की बेस फॉर्म प्लस आईएनजी से ना भी बने। सिंपल कोई वर्ड अगर नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करते तो उसे एडजेक्टिव बोल देंगे। तो यहां पर जरा देखिए, आपने इसको अगर एडजेक्टिव बोला, क्लियर, इसको एडजेक्टिव होना, तो एडजेक्टिव है तो किसी नाउन या प्रोनाउन को तो क्वालिफाई करेगा। मूवी एक नाउन है, तो अब ये वॉचिंग इस नाउन को कैसे क्वालिफाई कर रहा है? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम करवाना पड़ेगा ना इसको। अब एक तो चीज दिक्कत ये कि सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और सब्जेक्ट होते हैं दोनों सेम। ये मूवी और राहुल दोनों क्या सेम है क्या? ये राहुल और ये मूवी क्या दोनों सेम है? एक तो दिक्कत ये कि दोनों सेम नहीं है। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? सब्जेक्ट के बारे में बता देना, भैया मूवी राहुल के बारे में क्या बता रहा है। दूसरी बात ये, ये वॉचिंग जो है वो मूवी को किस तरीके से क्वालिफाई कर रहा है भाई? अब यार मूवी को क्वालिफाई करना होता है तो ये नहीं होता बोरिंग मूवी, या फिर हम कहें कि good movie, lengthy movie, bad movie, short movie, ये होती है मूवी, या फिर हॉरर मूवी, एक्शन मूवी, ये वाले जो वर्ड आते हैं इससे पहले वो तो मूवी को क्वालिफाई कर रहे होते हैं, लेकिन ये वॉचिंग जो है वो कैसे इस मूवी को क्वालिफाई कर रहा है? क्लियर? तो ये तो चीज हमारे सामने क्लियर हो रही है ना कि ये वॉचिंग जो है यहाँ पर एडजेक्टिव नहीं बनेगा। एडजेक्टिव क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई कर नहीं रहा है यहाँ पे। इस तक दिक्कत यही। दूसरी दिक्कत हमने ये देखा कि ये मूवी जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो बन गया, क्योंकि ये बी की फॉर्म मेन वो बनेगा तो इसके बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएंगे, तो मूवी सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन के बैठ गया। और सब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट दोनों सेम होते हैं, तो ये मूवी और राहुल तो दोनों कैसे सेम हो सकते हैं?
तो इससे हमें जाना कि यहाँ पर ये एडजेक्टिव नहीं है। चलो अब इसको काम करते हैं, इसको बनाते हैं नाउन। इसी सेम चीज को हम बना लेते हैं noun. Rahul is watching watching a movie. अब इस बार इसको नाउन बना लेते हैं। अगर हमने इसको नाउन बनाया, नाउन बनाया, चलो इसको नाउन बना दिया हमने, नाउन बनाया तो ये मेन वर्ब बनेगी, राहुल सब्जेक्ट बनेगा और ए आर्टिकल है मूवी, फिर से नाउन है यहाँ पे, तो दो नाउन है, दो नाउन को देखो जोड़ने के लिए एक तो सबसे पहले कंजंक्शन चाहिए, वो नहीं यहाँ पे। दूसरी दिक्कत ये कि भैया ये वॉचिंग इस राहुल की कैसे क्वालिफाई करे, क्योंकि सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो दोनों ही बनेंगे ना। देखो एक तो कंजंक्शन की दिक्कत होगी, इससे ही समझ में आ रहा है कि तोड़ा बहुत गलत है हमने। दूसरी दिक्कत ये आ गई कि मीनिंग नहीं बन रहा, भैया वॉचिंग जो है वो राहुल को कैसे क्वालिफाई कर रहा है, ये तो नहीं कर रहा ना। तो अगर एक चीज ये क्वालिफाई नहीं कर रहा तो इससे मतलब ये समझ में आया ये नाउन नहीं है यहाँ पे। तो इन दोनों तरीकों से हमने ये जान लिया कि ये जो वॉचिंग है यहाँ पे नाउन नहीं है, यहाँ पे एडजेक्टिव नहीं है, तो ये हंड्रेड परसेंट यहाँ पे वर्ब है। आई होप सो ये जो चीज़ मैंने आप लोगों को करवाई है कि भैया ये नाउन है, ये आप वर्ब है, यहाँ पे ये एडजेक्टिव है, ये चीज़ समझ में आई होगी आपको। डिटेल से हमने इसको करने की कोशिश की है और ज़रूरी नहीं कि बस इतना ही किया आगे नहीं करेंगे। अरे जब ये ख़त्म हो जाएगा ना एडजेक्टिव, ये present participle, gerund, past participle, ये तो भाई जब मैं आगे जब कॉन्सेप्ट कराऊंगा तो वहां पर भी बार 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 इसका जिक्र हो रहा होगा। तो घबराने वाली बात नहीं है कि क्या आज हो गया कि बाद में नहीं होगा, बाद में भी होगा, इसको ध्यान रखना है। क्लियर? तो पहला सेंटेंस हमारे सामने हो चुका है। ओके, अब सेकंड सेंटेंस पे चलते हैं। तो यहाँ पर ये वर्ब बनी है ना, क्लियर, ध्यान रखना इस चीज को। स्मोकिंग कॉजेज कैंसर। अब वही सबसे पहले दिमाग ये उठेगा कि सर ये स्मोकिंग जो है इसको वर्ब बना लो। मैंने कहा ठीक है इसको वर्ब बना लेंगे तो एक तो सबसे पहले इसकी डिमांड ये रहेगी कि हेल्पिंग वर्ब का है। अभी थोड़ी देर पहले बताया ना कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी अगर वर्ब बनती है तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब चाहिए ही चाहिए, क्योंकि हमें टेंस का पता करना होता है, तो हेल्पिंग वर्ब नहीं। दूसरी दिक्कत, इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ है, क्योंकि ये बात मैंने बोल रखी है कि जब भी वर्ब आएगी, जब भी वर्ब आएगी तो उसके लिए सब्जेक्ट तो आएगा ही आएगा। सब्जेक्ट वर्ब का पेयर तो हमें हंड्रेड परसेंट चाहिए। दूसरी दिक्कत ये होगी। तीसरी दिक्कत ये कि कोज, एक और वर्ब बैठी है यहाँ पे, भाई एक वर्ब ये रही, एक वर्ब ये रही, दोनों को सब्जेक्ट मिला नहीं, दोनों वर्ब को हमने ऐसे ही जोड़ दिया बिना कंजंक्शन के, तो ये दिक्कत होगी। एक और चीज तरीके से समझो, causes, causes what, causes cancer, ये बनेगा इस कोज का ऑब्जेक्ट। तो इस वर्ब को अपने लिए चाहिए सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट बनाएंगे एक ही चीज को, स्मोकिंग ही बन पाएगा यहाँ पर। क्लियर? तो एक इस चीज से ही देख लो चाहिए, या फिर आप इनको अलग अलग ब्रेक करके देख लो, आपको पता चल जाएगा कि भाई ये यहाँ पर स्मोकिंग जो है वो वर्ब तो बन नहीं सकती, वर्ब नहीं बन सकती तो वर्ब से तो मैं इसका कांटा यहाँ पर लगा देता हूँ। अब इसको बनाते हैं एडजेक्टिव। फिलहाल मैंने थोड़ी देर पहले बात बोल दी है, यहाँ पर ये बनेगा क्या। अब इसको एडजेक्टिव बना देते हैं। अगर आपने स्मोकिंग को अगर एडजेक्टिव बना दिया तो एडजेक्टिव का काम क्या होता है, नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करना। भाई इसके बाद तो कोई नाउन लिखा ही नहीं हुआ, किसको क्वालिफाई करवा लोगे, समझ रहे हो। दूसरी दिक्कत ये कि भैया ये वर्ब बैठी, ये तो अपने लिए सब्जेक्ट मांगेगी, और ये आपने एडजेक्टिव बना के बिठा दिया यहाँ पे इसको, तो दिक्कत यहाँ आ रही है ये, तो ये एडजेक्टिव ही नहीं है यहाँ। एक तो ये चीज होगी। तो अब एडजेक्टिव नहीं है तो क्या करें भाई इसको, कुछ तो दिक्कत हो रहा है ना, क्या बनाएं इसको, बनाना क्या है, आपके सामने आंसर है, क्या बनाना है, इसको बनाना है भैया नाउन। नाउन क्यों बनाना है, क्योंकि इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए, तो ये नाउन बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पे। अगर ये सब्जेक्ट बन गया यहाँ पे, इसी का हाई फाई नाम हो जाता है Gerund, इसी को Gerund कहते हैं। क्लियर? सिंपल भाषा में समझो, किसी भी एक्शन को अगर आप लोगों को, सॉरी, किसी भी एक्शन को आप लोगों को एज ए नाउन के तौर पे यूज करना है तो उसे Gerund बनाओ। जैसे मैं कहता हूं कि भाई मुझे खेलना पसंद है, तो इस सेंटेंस को मैं कैसे बोलूंगा, I like playing, मुझे खेलना पसंद है। I like what, मुझे खेलना पसंद है, मुझे एक एक्शन पसंद है, मुझे उस एक्शन को एज ए ऑब्जेक्ट के तौर पे यूज करना था तो मैंने Gerund की हेल्प ले ली। भाई समझ रहे हो, Gerund बना के, Gerund का काम क्या है, Gerund एक नाउन होता है, नाउन बनेगा तो ऑब्जेक्ट के तौर पे आ जाएगा। क्लियर? और एक चीज ध्यान रखना, मैंने अभी ये बात बोली ना, ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, ये वर्ब से बना है नाउन, तो वर्ब से बना है तो इसलिए इसको एक, एक नाम और कहते हैं, सेमी वर्ब, अर्ध वर्ब। किसको? इस नाउन को, यानी Gerund को। क्यों कहेंगे? क्योंकि वर्ब से बना है, तो वर्ब से बना है तो आधे इसके पास नाउन के गुण है और आधे अपने लिए वर्ब के गुण होंगे, इसलिए इसे सेमी वर्ब बोल देते हैं। एक्शन को ही तो बता रहा होता है, समझ में आया यहाँ पे? खैर, स्मोकिंग कॉजेज कैंसर, इसमें स्मोकिंग बनेगा नाउन और इसको हम कह देंगे Gerund। वर्ब क्यों नहीं कह सकते, मैंने आपके लिए आपके से पहले ही डिस्कस कर दिया, क्योंकि वर्ब बनेगी तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब चाहिएगी। एडजेक्टिव क्यों नहीं कह सकते, अगर एडजेक्टिव बनेगा तो इसको नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करने के लिए कुछ चाहिएगा, वो मतलब नाउन या प्रोनाउन चाहिए जिसको क्वालिफाई करें, वो नहीं है यहाँ पे। तो इन सब बातों से हमने जाना ये स्मोकिंग यहाँ पर Gerund है। अगला कौन, अगला सेंटेंस देखो जरा, they started shouting in the class. अब स्टार्ट, स्टार्टेड, स्टार्टेड, ये होगी हमारे सामने वर्ब। किसने स्टार्ट कर दिया? दे ने। दे क्या बनेगा? सब्जेक्ट। इन प्रीपोजिशन है, क्लास इज प्रीपोजिशन का, अरे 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 ये फिर से क्लास इज प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब ये शाउटिंग बचा। अब शाउटिंग क्या है यहाँ पे, दिक्कत यही आएगी सर इसको वर्ब बनाएं क्या? अरे भाई वर्ब बना दोगे, इसको वर्ब बनाओगे तो वर्ब बनाएंगे तो शाउटिंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी है, तो ये नहीं कहेगा कि मेरे लिए हेल्पिंग वर्ब लेकर आओ, तो हेल्पिंग वर्ब नहीं है यहाँ पे। इस सेंटेंस का मतलब क्या है, उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया क्लास में।
इस शाउटिंग को अगर आप वर्ब बनाओगे तो ये बोलेगा मेरे लिए हेल्पिंग वर्ब लेके आओ, ये तो हेल्पिंग वर्ब नहीं। दूसरी बात तो यानी वर्ब नहीं यहाँ पे, मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। अरे यार हो क्या रहा है इसको, अभी तो अच्छा खासा चल रहा था ये बहुत बढ़िया तरीके से। इसको भी ना दौरे पड़ रहे होते हैं बीच में, एक मिनट में इसको ना साफ कर देता हूँ। क्या होता है कि मिट्टी जम जाती है इसके ऊपर, काम करना छोड़ देता है, या फिर कहीं इसको दौरे पड़ रहे होते हैं। देखो चल गया ना, हाँ। अब ये वर्ब नहीं है यहाँ पे, वर्ब क्यों नहीं है? वर्ब बनती तो इससे पहले ये हेल्पिंग वर्ब आ रही होती, ये चीज़ समझ में आई। एडजेक्टिव बनाएंगे इसको, अगर इसको एडजेक्टिव बनाएंगे तो इसके बाद कोई नाउन या प्रोनाउन तो चाहिए ना जिसको क्वालिफाई करे, तो एडजेक्टिव भी नहीं है यहाँ पे, तो बचा क्या? या देखो एक नाउन। भैया उन्होंने क्या स्टार्ट कर दिया, इस एक्शन का रिसीवर है या नहीं है? शाउटिंग, उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया भैया। उन्होंने जब चिल्लाना शुरू कर दिया तो इसको वर्ब नहीं, इसको हम बोलेंगे नाउन। जब इसको नाउन बोल देंगे, ऑब्जेक्ट बन गया है, तो इसका हाई फाई नाम क्या हो जाता है? Gerund. क्लियर? तभी तो यहाँ लिखे हैं, ये देखो ऊपर Gerund और Present Participle, ये दोनों लिखे हैं, दोनों ही चीजें आएंगी इसके अंदर। समझ में आया? तीन सेंटेंस से मुझे लगता है कि चीज़ें क्लियर हो रही हैं कि आप इसको वर्ब क्यों नहीं बना सकते, यहाँ पर आप इसको एडजेक्टिव क्यों नहीं बना सकते, यहाँ पर नाउन क्यों नहीं बना सकते, वही चीज़ पर्टिकुलर क्यों बनेगी यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने अगर लॉजिक आपको मिले ना तो आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे, और ऐसे ही चीज़ों को समझना है आपको। अब आओ जरा अगला sentence, Salman shot the running deer. Shot होगी वर्ब, मेन वर्ब। किसने शॉट कर दिया भैया? सलमान ने कर दिया। अब किसको शॉट कर दिया वो तो अलग बात है, एक बार बात की बात देखते हैं। अब मुझे एक बात बताओ जरा, ये रनिंग इसी के ऊपर आएंगे, क्या ये रनिंग यहां पर वर्ब बनेगा? मेरा सवाल ये है, क्या ये रनिंग यहां पर वर्ब बनेगा? मैंने कहा नहीं। वर्ब क्यों नहीं बनेगा? अगर ये रनिंग यहां पर वर्ब बनेगा तो इससे पहले हमें क्या चाहिएगा? एक हेल्पिंग वर्ब चाहिएगी। चाहिए कि नहीं चाहिएगी? बेशक चाहिएगी इससे पहले हेल्पिंग वर्ब। अगर इससे पहले हेल्पिंग वर्ब चाहिए तो हेल्पिंग वर्ब है नहीं, तो इसलिए यहाँ पर रनिंग वर्ब नहीं है। क्या ये यहाँ पर नाउन बनेगा? रनिंग अगर नाउन बनेगा तो जरा देख, दिक्कत देखो क्या आई। अगर इसको नाउन बनाया तो शो, ये नाउन बनेगा तो भाई नाउन के काम क्या होता है? सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनना, ये कोशिश करेगा। अब ये नाउन बैठा, ये नाउन बैठा, दो नाउन बैठे हमारे सामने, इन दोनों को जोड़ने के लिए भाई यहाँ पे तो कंजंक्शन है नहीं, एक तो दिक्कत ये आ गई। दूसरा इससे काम क्या करवाओगे भैया, ऑब्जेक्ट कैसे? अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बना दिया तो डियर को क्या बनाओगे? क्लियर है यहाँ पे? प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते क्योंकि प्रीपोजिशन नहीं है यहाँ पे। सब्जेक्ट बना नहीं सकते क्योंकि भैया सब्जेक्ट आ चुका है यहाँ पे, एक और वर्ब लगानी पड़ जाएगी यहाँ, वो दिक्कत होगी। अब ये बना क्या? अरे जब नाउन नहीं बना, जब ये वर्ब नहीं बना तो ये बनेगा क्या? अरे बनेगा ना ये एक चीज, बताओ क्या बनेगा? एक ही चीज तो बच गई, तीन ही चीजें थी, तीन में से दो तो गई, तो एक जो बची वो है एडजेक्टिव, ये बनेगा एडजेक्टिव। अरे एडजेक्टिव कैसे, जरा देखो भैया, ये डियर यानी ये यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है, शॉट, शॉट किसको कर दिया? हिरन को कर दिया। अब कैसा हिरन था? दौड़ता हुआ हिरन। ये जो रनिंग है वो इस हिरन को क्वालिफाई कर रहा है। कैसा हिरन था? दौड़ता हुआ हिरन। और यहाँ पर ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो इसको हम बोल देंगे अरे क्या हो रहा है, Present Participle, Present Participle इसको ये बोल देंगे हम। क्लियर यहाँ। अब Present Participle हमने यहाँ पर बोल दिया जब एडजेक्टिव का काम कर गया। अगला सेंटेंस और देखो, she consoled the crying child, उसने सांत्वना दी, मतलब कि होता है ना कोई बच्चा रो रहा होता है, हमें उस पर दया आ जाती है कि चुप हो जा चुप हो जा ऐसी, तो उसने सांत्वना दे दी किसको भैया, रोते हुए बच्चे को। तो कंसोल, कंसोल्ड, कंसोल्ड ये होगी मेन वर्ब, किसने दी भाई, शी ने, सी बनेगी सब्जेक्ट। भाई अब देखो क्राइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस के साथ आईएनजी लगा हुआ है, तो क्या बनाए इसको, सबसे पहले वर्ब बना के देख लेते हैं। अगर ये वर्ब बनाएंगे तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब वो नहीं है तो वर्ब नहीं यहाँ पे। क्या इसको नाउन बनाए, अगर इसको नाउन बनाएंगे तो चाइल्ड भी तो नाउन बैठा है, दो नाउन बैठे हैं, दोनों को जोड़ने के लिए कंजंक्शन नहीं है तो नाउन नहीं है, क्योंकि दोनों ही ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे ना भैया कंसोल्ड के लिए, तो दोनों ही ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे, ये क्राइंग भी है चाइल्ड भी, अब दोनों ही ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे, दोनों को जोड़ने के लिए कोई कंजंक्शन नहीं है यहाँ पे, और मीनिंग भी अलग ही निकलेगा। तो इन सब बातों से देखा कि यहाँ पर ये नाउन नहीं है, तो क्या है ये, अरे भाई दो कट के तीन ही तो थे, तो एक बचा एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव है। कैसे एडजेक्टिव है जरा देखो, कंसोल्ड यानी सांत्वना किसको दी, बच्चे को दी, तो बच्चा बनेगा यहाँ पे ऑब्जेक्ट। कैसा बच्चा था, अरे रोता हुआ बच्चा था, क्राइंग, रोता हुआ बच्चा यहाँ पे। तो ये जो वर्ड है वो इस चाइल्ड को क्वालिफाई कर रहा है, एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है, इसको हाई फाई नाम है, इसको Present Participle बोल देंगे। अब जरा ध्यान रखना, Present Participle बस इसका नाम लिया है मैंने, अब ऐसा नहीं है कि ये जो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आए इसको Present Participle नहीं बोलेंगे, एक्चुअल में नाम इसका Present Participle ही है। मैंने बस थोड़ा सा डिफरेंशिएट करने के लिए आप लोगों को ये कह दिया कि एडजेक्टिव को हम Present Participle बोल रहे हैं। ये बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि बच्चा रटने में बड़ा तेज है यार, वो रट लेगा, वो इस चीज को रट लेगा, वो की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी प्रेजेंट, ये एडजेक्टिव जो है वो, वही Present Participle होता है, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी Present Participle नहीं होता, बल्कि एक्चुअल में इस वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी को ही Present Participle बोला जाता है। ये मैंने सहूलियत के लिए एडजेक्टिव को Present Participle बोल दिया है, आप भले इसको एडजेक्टिव बोलो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब क्या है कि मुझे आगे चल के कुछ चीजों को डिफरेंशिएट करना है, इसलिए इसको एक नाम दे रहा हूं Present Participle. I hope so आप लोगों को ये चीजें क्लियर हो गई होंगी इतनी तो। ओके, अब ज़्यादा देर तो हो गई है, देखते हैं एक मिनट, मैं एक बार टाइम देख लेता हूँ कितना हो गया है, और उसके हिसाब से बहुत है यार, तीस मिनट का हो गया। या फिर एक और मुझे ये छोटा सा एक कॉन्सेप्ट और कराना है, चार ही क्वेश्चन है, इसको कर लेते हैं चलो, क्योंकि वीडियो फिर मैं नहीं चाहता कि यार ज़्यादा और वीडियोस बने, इसी वीडियो के अंदर समझा देते हैं। अब चार कॉन्सेप्ट, चार आपके सामने सेंटेंस लिखे हैं, तो एक काम करना है आपको वीडियो पॉज करनी है और सबसे पहले खुद ट्राई करना है इस चीज़ को भाई। देखो जब तक आप ट्राई नहीं करोगे ना तो चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, जब तक आपका पेन नहीं चलेगा तो समझ में नहीं आने वाली वो चीज़ें। फिर तो वही है, वीडियो देख रहे हो जा रहे हो, कोई फ़ायदा नहीं उस चीज़ का, फिर तो यार क्यों व्यूज़ गिरा रहे हो, व्यूज़ तो वैसे ही नहीं आ रहे। क्लियर? अब देखो पॉज की होगी वीडियो, मैंने बोला नहीं है बट करना है आपको। अब कर लेते हैं। पहला सेंटेंस देखते हैं, this movie was really interesting. हाँ भाई कहाँ गए, आओ महोदय ऊपर आओ। This movie was really interesting. अब वॉज रियली इंटरेस्टिंग, अब बताओ इस इंटरेस्टिंग को क्या बनाओगे? वही आपके सामने नाउन है, एडजेक्टिव है और वर्ब है। क्या ये वर्ब बनेगी? देखिए अगर कोई वर्ब आईएनजी की फॉर्म में है तो उसमें एक एक्शन हो रहा होगा। एक चीज ध्यान रखना, कंटिन्यूअस का मतलब है कि उसमें कोई एक्शन जारी है। इस इंटरेस्टिंग में क्या एक्शन जारी है भैया जो आप इसको वर्ब बोल दोगे? कोई एक्शन जारी नहीं है इसके अंदर, कोई भी एक्शन जारी नहीं है। देखिए इस कॉन्सेप्ट में चारों को जो समझाने का है, यहाँ पर Present Participle मैंने लिखा है लेकिन कुछ और ही है यहाँ पे, समझना इस चीज को। जब ये चारों खत्म होंगे तभी बता, बात करूंगा उसके ऊपर। ये इंटरेस्टिंग जो है यहाँ पर वर्ब नहीं है। वर्ब क्यों नहीं है? क्योंकि इसके अंदर कोई एक्शन नहीं हो रहा कंटिन्यूटी में, एक तो ये दिक्कत आ गई। तो इसमें क्या एक एडजेक्टिव नहीं लिखेंगे तो एक काम करें, इसको वर्ब नहीं लिखेंगे तो वर्ब क्या होगी यहाँ पे, वो मेन वर्ब होगी। ये बी की फॉर्म है, बी की फॉर्म है तो इसके बाद क्या आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं, तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। अब सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा, इसको कहेंगे क्या, ये मूवी, मूवी बन जाएगा सब्जेक्ट, और दिस इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोला जाता है इसको। रियली इसको क्वालिफाई करने वाला, फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखते हैं ये इंटरेस्टिंग है, फिर रियली को डिसाइड करेंगे। जब ये, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना है तो इसको एडजेक्टिव बोला जाएगा, ये एडजेक्टिव है। लेकिन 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 बात ये है कि ये Present Participle वाला एडजेक्टिव नहीं है जो मैंने आप लोगों को कहा है, ये अलग लीग है, एक इंटरेस्टिंग, ये एक अलग चीज है। एडजेक्टिव तो है लेकिन ये इस वाला एडजेक्टिव नहीं है जो अभी मैंने आप लोगों को वो Present Participle वाला बोला है। क्यों नहीं है जरा देखो, यहां पर एक सेंटेंस मैंने लिखा था, ये दो सेंटेंस लिखे थे, रनिंग डियर और क्राइंग चाइल्ड। इसमें ये मैंने Present Participle आप लोगों को बोला, ये रनिंग जो है Present Participle है, क्राइंग यहां पर Present Participle है। यहां पर ये जिस नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं, जरा ध्यान देखो, रनिंग डियर, क्राइंग चाइल्ड यानी दौड़ता हुआ हिरण, रोता हुआ बच्चा, ये जिस भी नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं वो नाउन या प्रोनाउन उस एडजेक्टिव का करता है, मतलब उस काम को कर रहा है। देखो जरा, ये दौड़ कौन रहा है, ये हिरण ही दौड़ रहा, दौड़ रहा है, ये रो कौन रहा है, ये बच्चा ही तो रो रहा है। तो Present Participle जिस भी नाउन के लिए लगाया जाता है वो नाउन जो है उस, वो नाउन जो है उस Present Participle को कर रहा होता है। समझ रहे हो? देखो ये वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी से बनी हुई चीज है Present Participle, तो और वर्ब की बेस फॉर्म यानी वर्ब से बनी हुई चीज है तो उसके अंदर एक एक्शन हो रहा है। तो Present Participle आप उसको ही बोलो जिसमें एक्शन हो रहा हो, एक्शन हो रहा हो उससे एडजेक्टिव बनी हो। इसमें कोई एक्शन थोड़ा ना हो रहा है, इंटरेस्टिंग है ये तो जस्ट एक आपने बताई है मूवी के बारे में, मूवी क्या एक इंटरेस्टिंग है। जब इसमें एक्शन नहीं हो रहा तो आप इसको जस्ट सिंपल एडजेक्टिव बोल दो, इसको Present Participle मत बोलो।
अब कहेंगे कि सर इसको Present Participle बोल देंगे तो दिक्कत क्या होगी? कोई दिक्कत नहीं होगी इसको Present Participle बोलने में, भले ही बोल दो Present Participle, बट समझो यार इस चीज को, आप इसको एडजेक्टिव मान के अलग रखो, इसको एक अलग लिख ले लो इसको कि भैया जो ये नाउन प्रोनाउन को क्वालिफाई करें एडजेक्टिव बोलो, लेकिन इसको Present Participle की एक अलग लिख से अलग हटा लो इसको, बेटर रहेगा, समझने में बेटर रहेगा। लेकिन आप इसको Present Participle बोल दोगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। मेरा पढ़ाने का तरीका यह है कि मैं इसको इंटरेस्टिंग को एक एडजेक्टिव के तौर पे अलग लिख लेता हूं, ये वर्ब में कंसिडर नहीं करता हूं, मैं ये कहता हूं ये वर्ब से बनी हुई चीज नहीं है, ये ये एक अपनी अलग ही लीग है इनकी, अलग ही कैटेगरी है इनकी, इसलिए एडजेक्टिव बोल दिया हमने इसको। क्लियर? इंटरेस्टिंग जो है इस मूवी को क्वालिफाई कर रहा है। सेम ये सारी चीजें जो है वो इसी तौर पे लिखी हुई हैं, तभी मैंने Present Participle, एक्चुअल में यहाँ पे कोई Present Participle नहीं है, यहाँ पे सारी एडजेक्टिव बनी हुई है वर्ब की बेस ये जिसके साथ आईएनजी लगी हुई है। जरा देखो, Karan performance in the last match was outstanding, in preposition है, मैच इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, वॉज मेन वर्ब है, यहाँ पर आउटस्टैंडिंग फिर से एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, और इस ये कोई Present Participle नहीं है, सिंपल एडजेक्टिव है। किसको आउटस्टैंडिंग भैया? आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस है यहाँ पे सब्जेक्ट। करण जो इसके ऊपर अधिकार जताने वाला नाउन है, पोसेसिव केस है। क्लियर? आउटस्टैंडिंग यहाँ पे क्या है? वर्ब नहीं है। वर्ब क्यों नहीं? क्योंकि इसके अंदर कोई एक्शन नहीं हो रहा है। इसको एडजेक्टिव तो बोला लेकिन Present Participle नहीं बोला, क्योंकि क्योंकि किसी एक्शन से नहीं बन रहा है। Clear? The story of this novel was extremely boring. Of preposition है, नोवेल इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, दिस इसको क्वालिफाई करने वाला डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, वॉज फिर से मेन वर्ब है, बोरिंग जो है यहाँ पर एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, एक्सट्रीमली इसको क्वालिफाई कर रहा है, एडवर्ब है। जरा यहाँ पर देखना, ये रियली एडवर्ब है, एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई करते हैं उसको एडवर्ब बोला जाता है। स्टोरी यहाँ पे सब्जेक्ट है, ये Present Participle मत बोलना इसको क्योंकि इसमें कोई एक्शन नहीं हो रहा, जस्ट आप बता रहे हो बोरिंग है, इंटरेस्टिंग है, बस वही चीज़ है यहाँ पे। तो कुछ व, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके साथ आईएनजी तो लगा होता है लेकिन वो वर्ब से नहीं बने हुए होते। मेन मुझे ये समझाना है आपको यहाँ पे। ओके, लास्ट, लास्ट जो इसका सेंटेंस है, my glass, my glasses were laying on the table. On preposition है, टेबल इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। ये आर्टिकल तो आपको बताऊंगी ना, ए एन द, ये तीन आर्टिकल है, मैं लिख नहीं रहा हूँ यहाँ पे, तो अपनी लिख लेना आप अगर कॉन्सेप्ट कर रहे हो, ब्रेक कर रहे हो तो इन चीज़ों को। अब वर लेइंग, पड़े हैं, लेइंग का मतलब होता है पड़े रहना, रखे रहना यहाँ पे, तो यहाँ पर ये मेन वर्ब है, रखे रहना है, रखे हुए हैं, तो ये यहाँ पर एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ये इसको क्वालिफाई कर रहा है, यहाँ पे सब्जेक्ट है, माई इसको ऊपर अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव है, पोसेसिव एडजेक्टिव। क्लियर? तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को करवाया है, इसके अंदर क्या बताया है कि किस किन्हीं वर्ड्स के साथ आईएनजी तो लगा हुआ होता है लेकिन उसे आप Present Participle वाली कैटेगरी में मत डालो क्योंकि वर्ब से नहीं बने हुए होते।
अब वर्ब से बनी हुई चीज़ों को आप जब एडजेक्टिव बोलते हो कैसे कहेंगे, क्योंकि उसके जिसके भी नाउन के लिए लगाए जाते हैं वो उसका डूअर होता है। रनिंग डियर, इसमें डियर ये दौड़ने का काम कर रहा है। क्राइंग चाइल्ड, इसमें चाइल्ड ये रोने का काम कर रहा है। समझ में आई ये चीज़? उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये Gerund, ये Present Participle क्लियर हुआ होगा। देखो मैं नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट क्लियर हुआ हो, मैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा। एटलीस्ट थोड़ा बहुत आप डिफ्रेंशिएट कर पाए होंगे, क्योंकि अब जितनी भी क्लासेस आएंगी उनके अंदर ये वापस चीज़ें आती रहेंगी। Present Participle आएगा, इन्फिनिटी आएगा, Gerund आएगा, बहुत सारी आएंगी। मैं इवन प्रैक्टिस भी आप लोगों को करवाने वाला हूँ इस चीज़ के ऊपर, तो डरने वाली बात नहीं है कि सर मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आया, अगली क्लास में थोड़ा बहुत और आ जाएगा। और जब ये बेसिक खत्म होगा ना, मैं पक्का कह सकता हूँ कि आप लोगों को Present Participle, Gerund, Past Participle, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आप सेंटेंस में वो देखकर बता पा रहे होंगे कि यहाँ पे Present Participle लगा हुआ है, यहाँ पे Past Participle लगा हुआ है। अब एक और चीज़ देखो, Present Participle है तो इसका मतलब ये नहीं है कि Present Participle प्रेजेंट टेंस के अंदर यूज होगा, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। India is a developing country, India तो इसके अंदर ये प्रेजेंट के अंदर भी यूज कर लिया, अरे नहीं नहीं नहीं, अरे यहाँ पर था ना एक सेंटेंस मैंने करवाया था, सॉरी सॉरी, ये रहा, ये देखो कंसोल्ड, उसने सांत्वना दी थी, भैया किस बच्चे को, रोते हुए बच्चे को दी थी, तो ये Present Participle लगा हुआ है। टेंस कौन सा है, पास्ट में लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि Present Participle है तो Present Participle सिर्फ प्रेजेंट टेंस में यूज होगा, बिल्कुल भी नहीं। आप उसको कौन से भी टेंस में यूज कर लो। अरे एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव को तो किसी भी टेंस में यूज किया जा सकता है। क्लियर? ओके, तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये जो लेक्चर है वो पसंद में आया, पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, वीडियो को भी शेयर करिए और चैनल को भी शेयर करिए। देखिए आप जब लाइक करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलती है कि हाँ लोग, बच्चों को समझ में आ रहा है, एक मुझे फीडबैक मिलता है इससे। कमेंट करिए आप लोगों को क्या समझ नहीं आया, जो चीज़ समझ में आई उसके बारे में बताइए, आपने ये चीज़ें सीख रखी थी उस या नहीं सीख रखी थी उसके बारे में बताइए। अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम का और फेसबुक का, जाकर वहां ज्वाइन कर लीजिए, आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी ताकि आपको लिखना भी ना पड़े। बट मैं कहूँगा कि आप लिखिए, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहाँ पर आपके एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।